जी है दोस्तों इस बात में कोई दोहराय नहीं कि जिस परकार से विक्की जैन और अंकिता लोखंडे की नजदी क्या बढ़ती जा रही हैं तो कुछ ही दिनों में उनकी शादी की खबरे भी सामने आने लग जाएंगी बताते दोस्तों कि इस परकार से विक्की जैन सुशान सिंग राजपूत के बाद अंकिता लोखंडे के हालिया बॉइफ्रेंड हैं जहां पर विक्की जैन और सुशान सिंग राजपूत की कुछ तस्वीरे एक साथ देखने को मिली थी जिससे फैंस ने इस बात कक्यास लगा कि सुशान्थ और विक्की एक दूसरे को काफी अर्से से जानते हैं बता दे दोस्त इस परकार्ट से अंकिता के सास्थ सुशान्थ सिंग राजपुत काफी लंबे समय तक जिलेशन्शिप में रहे थे यह सब बात जानने के बावजूद भी विक्की ने अंकिता लोखंडे क अपनाया ही नहीं बलकि सुशान्थ केस में जब अंकिता लोखंडे पर काफी सारे सवालात खड़े हो रहे थे तो विक्की ने उनका हर कदम पर साथ दिया तो कहीं न कहीं अंकिता लोखंडे ने इस बात को लेकर उनका आभार जटाया था लेकिन आपको बता दे दोस्तों इस परकार से सुशान्थ के अलविदा कहने से कुछ दिनों पहले ही अंकिता लोखंडे और विक्की जेन की सगाई की खबरे सामने आ रहे थी रिपोर्ट्स की माने तो वो जल्दी शादी करने वाले हैं विक्की जेन सुशान्थ के परिशित रहे हैं उनकी सुशान्थ के स पार्टी करते वे तस्वीरें भी वाइरल हो चुकी है जानकारी दोस्तों इस परकार्ट से सुषांद के बाद अंकिता ने उनके परिवार को काफी सपोर्ट किया उनके बॉर्ट्रेंड विक्की जेन ने भी उनका साथ दिया अंकिता लोखंडे आज भी सुषांद सिंग रा कहें कि विक्की और अंकिता ओफीशली तोर पर कव एक दूसरे के साथ शादी के बंदन में बनेंगे फैंस इस बात कभी इंतजार कर रहे हैं तो वहीं कुछ फैंस जो सुषांद सिंग राजपूत को दिल से प्यार करते हैं वो ये नहीं चाहते कि उनकी एक्स अंकिता लोखंडे जो सुषांद के लिए काफी खास थी वो किसी और के संग रिष्टा बनाए लेकिन दोस्ता आपको बता दें ये बात कि किस परकार से विक्की जेन अंकिता लोखंडे के लिए काफी खास हैं इस बात की जानकारी खुद अंकिता लोखंडे ने अपने सो तूट चुकी थी अब उसके बाद जब सुशान सिंग ने अलविदा कहा तो भी विक्की जेन नहीं अंकिता का हाथ थामा और उनको हर मुसीबत की हडी में साथ दिया तो हर लड़की यही चाहती है जीवन में कि उसका साथ निवाने वाला उसका साथ ही जब मिल जाए तो उस झाल